Hi friends, welcome back to my channel sizzling plate with Fakhri. तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही मज़ेदार सी हरे मसाले की कलेजी, मुर्गी की कलेजी है फ्रेंड्स ये। और ये बनाने में बहुत ज़्यादा आसान होती है, बहुत जल्दी बनती है, खाने में बहुत ज़्यादा मज़ेदार होती है। और जो लोग कलेजी नहीं खाते हैं, मैं उनको बता दूँ, आप इस तरीके से बनाकर खाइए, आपको बहुत ही बढ़िया लगेगी, मज़ेदार सी बनेगी, क्योंकि बहुत ही यम्मी, क्रिस्पी, टेस्टी बनती है। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं बता देती हूँ इसको बनाना कैसे है और इसको बनाने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए। यहाँ पे मैंने मिक्सर का जार लिया है, मैं इसमें डालूँगी हरा धनिया, कोतमीर, अच्छी ज़्यादा लेना है हमें। इसमें मैं इसकी डंडी भी डालूँगी कोतमीर की, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा उससे अच्छा कलर आता है और टेस्ट भी अच्छा आता है। चार पांच हरी मिर्ची लेंगे, अपने टेस्ट के हिसाब से हम तीखा रखेंगे। और मैंने इसमें आठ या दस हम लहसुन की कलियाँ लेंगे, दस लहसुन की कलियाँ ली है मैंने इसमें। और एक छोटा टुकड़ा मैंने बारीक बारीक काट के अदरक लिए, उसको भी हम इसमें डाल देंगे। और इसमें हम ऊपर से ज़ीरा डालेंगे ताकि जो साथ में अच्छे से पिस जाए। और इसमें बहुत थोड़ा सा पानी डालेंगे, इसका अच्छे से पेस्ट बना लेंगे, इसको हम पीस लेंगे। तो ये लीजिए हमारा ये पेस्ट बनके तैयार हो चुका है। अब हम कढ़ाई में तेल ले लेंगे फ्रेंड, तेल थोड़ा ज़्यादा लेंगे और इसमें बारीक बारीक काट के मैं दो बड़े प्याज ले रही हूँ। इसको हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है गोल्डन ब्राउन होने तक। ये देखिए इस तरीके से। और जब हमारा ये प्याज अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाए तब हम इसके अंदर ये कलेजी डालेंगे। कलेजी के छोटे-छोटे पीस कर लेंगे, जितने छोटे पीस रहेंगे उतने अच्छे बनते हैं, अच्छे से गल जाते हैं, अच्छे से अंदर तक क्रिस्पी हो जाते हैं। इसमें अब हम नमक डालेंगे टेस्ट के हिसाब से। नमक कम डालेंगे फ्रेंड्स, क्योंकि ये बाद में पकने के बाद में बहुत थोड़ी सी हो जाती है, इसलिए हम इसमें ज़्यादा नमक एक साथ नहीं डालेंगे। अगर आपको कम लगेगा तो आप लास्ट में टेस्ट करने के बाद नमक ऐड कर सकते हैं। आधा चम्मच में मैं इसमें धनिया पाउडर ऐड कर रही हूँ, आधा चम्मच की इतना गरम मसाला पाउडर, आधा चम्मच इसमें सौंफ का पाउडर डालेंगे। और अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको हम मसाला ये डाल के इसको फ्राई करेंगे। बोटी का तो ये कलर है ना थोड़ा चेंज हो जाएगा। अच्छे से मसाले को भून लेना है और इसकी साथ ही साथ क्या होगा, कलेजी की स्मेल भी निकल जाएगी। ये देखिए जो कलेजी का पानी है वो पूरा छूट चुका है, तेल छूट गया है। अब हम इसके अंदर जो हमने पेस्ट पीसा था ना हरे मसाले का, वो ऐड कर देंगे। और अब हम इसको चलाते रहेंगे और इसको तेज़ आंच पे पकाएंगे ताकि जो ये मसाले का पानी है ना वो भी अच्छे से सूख जाए। इसमें मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया है, मैंने जार के अंदर ही थोड़ा पानी डाल के उसको वो पूरे मसाले को इसके अंदर डाल दिया है। इसको हम तेज़ आंच पे पकाएंगे ताकि ये पानी भी सूख जाए और जो हमारी कलेजी है वो अच्छे से गल जाए। तो हम ढक के इसको रख देंगे पाँच से छः मिनट के लिए।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, पाँच से छः मिनट हो चुके हैं, पानी जो है वो अच्छे से सूख चुका है। आप लोग देख सकते हैं, हमारी जो ये कलेजी है बहुत अच्छे से फ्राई हो चुकी है। ये देखिए, कितनी बढ़िया सी बन के तैयार हो चुकी है। बस हमें इसको ढक के रख देना है। इसका सारा सारा पानी भी सूख गया है और कलेजी भी अच्छे से फ्राई हो चुकी है। तो फ्रेंड्स, हमारी बढ़िया सी कलेजी बन के तैयार हो चुकी है। अब हम इसको प्लेट कर लेंगे, प्लेटिंग कर लेंगे इसकी। तो फ्रेंड्स देखिए, हमारी ये मुर्गी की फटाफट हरे मसाले की कलेजी बन के तैयार हो चुकी है। बहुत ही मज़ेदार सी, यम्मी सी। और इसमें बहुत ही बढ़िया सी खुशबू आ रही है फ्रेंड्स, बहुत ही मज़ेदार सी हमारे ये बन के तैयार हो चुकी है हरे मसाले की कलेजी। मैं आपको दिखा देती हूँ अंदर से देखिए कितनी सॉफ्ट है। और फ्रेंड्स ये जितनी अंदर सॉफ्ट है उतनी ही बाहर से क्रिस्पी है, क्योंकि अच्छे से फ्राई हो चुकी है, तल गई है। तो फ्रेंड्स आप लोग भी अपने घर में ज़रूर बनाइए, ज़रूर ट्राई कीजिए। मेरे वीडियोस को देखते रहिए, मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।